जो हॉरोस्कोप में लिखा है एक एक बात यहाँ पर मैं मेंशन कर दे रहा हूँ। ये बुध खराब है, इसकी वजह से बच्चों के लिए परेशानियां होंगी और हुई हैं आपको पहले, ठीक है। House of children, education, love affairs का लॉर्ड जो है बुध छठे घर में मारक भाव में बैठा है, तो आपको बुध के लिए इस वृष लग्न के अंदर आपको पन्ने दो धारण करने पड़ेंगे, ये पक्का है। एक गले में, एक उंगली में। गले में वाटर ड्रॉप साइज का बनेगा लॉकेट में। दूसरा, शनि की साढ़े साती चल रही है और चंद्रमा के साथ राहु जब होता है तो शनि जो होता है साढ़े साती के वक्त पर आपकी लाइफ में इफेक्ट करेगा। आपको जितना भी हमारी बॉडी का स्केल्टन होता है उसका लॉर्ड शनि होता है, जो स्ट्रक्चर होता है हमारा, हड्डियों का कारक शनि होता है, हड्डियों में दिक्कत देगा, माँ को प्रॉब्लम देगा, कोल्ड की समस्या देगा। कोल्ड की समस्या इसलिए देगा क्योंकि चंद्रमा पानी का कारक है, राहु के साथ बैठा है, पाप कर्तरी योग लग गया है, ठीक। शनि की तीसरी दृष्टि चंद्रमा पर पड़ रही है, वक्र दृष्टि, यानी कि ये एक्सीडेंट भी करवा सकता है, लॉसेस भी दे सकता है। तो ये पक्का है कि आपको अपने लिए पूजन करवाने पड़ेंगे, दो पन्ने पहनने पड़ेंगे और बाकी के जो मैं मंत्र जाप बताऊंगा वो करवाने ही पड़ेंगे।
पूजन के अलावा और कोई ऑप्शन नहीं है पूजन
देखो ऐसा है, एक क्लियर सी बात जान लो, इस पर लिखा है SHiV VAaNi JyOtiSH। दुनिया का कोई भी बड़े से बड़ा अमीर इंसान हो, छोटे से छोटा हो, अगर उसके ऊपर ईश्वर की कृपा नहीं है उसके काम नहीं बन सकते, चाहे वो मेरे जैसा कोई ज्योतिषी ही क्यों ना हो। उसके ऊपर अगर ईश्वर की कृपा नहीं है उसकी बात सच नहीं होगी। अगर भगवान की कृपा है, वो पूजा पाठ मन से कर रहा है, उपाय मन से कर रहा है, तभी तरक्की होगी, वरना नहीं होगी। चाहे वो किसी भी रूप में, चाहे वो अल्लाह बोल रहा है, चाहे वो गॉड बोल रहा है, चाहे वो राम बोल रहा है, चाहे वो भगवान बोल रहा है, चाहे भोलेनाथ बोल रहा है, जब तक वो ईश्वर की आराधना पूजा नहीं करेगा और अच्छे काम नहीं करेगा, उसके काम नहीं बनने वाले।
पूजन किस चीज का रख- लिखा हुआ है इसमें?
अलग अलग ग्रहों के हैं जो हैं, हम तुम्हें बता देंगे क्या क्या करवाना है, जब करवाना होगा। अभी पहले रत्न पहन लो, लेकिन ये तुम्हें करवाने ही पड़ेंगे। और ये इसलिए वीडियो बना कर दे रहा हूं, मेंशन करके दे रहा हूं, क्योंकि तुम्हें ये समझ में आए। शनि देख लो तुम्हारा बैठा है आठवें घर में, जहां पर लिखा है लाइफ डेथ प्रॉब्लम्स अब्रॉड, और शनि बैठा है बृहस्पति की राशि पर। बृहस्पति होता है प्रीस्ट, पुजारी, ठीक है, और शनि होता है उस पूजा में विघ्न डालने वाला ग्रह, बुरे कर्मों को करने वाला। वो देख रहा है चंद्रमा को। चंद्रमा है तुम्हारी मां, तुम्हारी बॉडी के अंदर जो भी तुम्हारा माइंड है, मन का, दिल का और मस्तक का कारक चंद्रमा होता है। वो राहु के साथ बैठा है, पाप कर्तरी योग में है, ठीक है। शनि की साढ़े साती चल रही है और शनि की दृष्टि पड़ रही है। तीसरी दृष्टि शनि की पड़ी थी तो गणेश जी का सर कटा था, और तीसरी दृष्टि शनिदेव की बहुत बुरी होती है। ऐसे देखता है ना कोई आदमी किसी को तो जलन से देखता है, वो दृष्टि है।
वो दृष्टि है। आप सोचो इन चीजों से बच जाओगे। बड़े बड़े देखे मैंने, मैंने आपको बोला आप चेक कर लो, मैं आपको फोटो भेज रहा हूं। देवेंद्र फडणवीस के हाथ पर लिखा था इस डेट पर तक इनको धोखा मिलेगा, उस डेट तक धोखा मिला। नौ फिल्में अक्षय कुमार की फ्लॉप हुई, सारी मेरी पहले की प्रेडिक्शन है, चेक कर लो।